Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूँ Swati Singh, professional makeup artist and educator. आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत इजी आई मेकअप का एक tutorial.
सो
बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं eye makeup. So eye makeup के लिए मैंने आईज़ पे कंसीलर लगा लिया। कंसीलर लगाने के बाद स्किन कलर के बिल्कुल लाइट पाउडर से मैंने इसे ड्राई किया। ड्राई करने के बाद आई मैजिक का ये पैलेट लिया है मैंने। पैलेट से ब्राउन फैमिली का light, medium and dark colour मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो सबसे पहले लाइट ब्राउन कलर मैंने क्रीज लाइन पे पिक किया एंड उसे डिपॉजिट करके उसे फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ ब्लेंड करूँगी। मेरी आईज़ थोड़ी हुडेड है, इसलिए मैं क्रीज लाइन से थोड़ा अप करके ब्राउन कलर अप्लाई करूँगी एंड इसे ब्लेंड करूँगी। लाइट ब्राउन कलर अप्लाई करने के बाद फिर मैं अपने सेम ब्रश पे डार्क ब्राउन कलर लूँगी एंड डार्क ब्राउन कलर को आउटर कॉर्नर पे डिपॉजिट करके उसे फिर से मैं ब्लेंड करूँगी इनर के साइड। सो आउटर कॉर्नर पे डार्क कलर अप्लाई करना है, डिपॉजिट करनी है एंड उसे फिर ब्लेंड करनी है लाइट ब्राउन के साथ। Dark brown and light brown जब अच्छे से मर्ज हो जाए देन फिर मैं सेम पैलेट से शिमर कलर अप्लाई करूँगी। शिमर कलर को मैंने फिंगर पे ही लिया है, कॉपर कलर का शिमर लिया है मैंने। कॉपर कलर के शिमर को मैं इनर कॉर्नर पे फिंगर से ही डिपॉजिट करूँगी, जिससे कि फिंगर से अप्लाई करने पे इसकी कंसिस्टेंसी अच्छे से दिखती है एंड ये इसकी शाइन अच्छे से विजिबल होती है। सो शिमर अप्लाई करने के बाद जब हमने अच्छे से शिमर अप्लाई कर दिया है, अब मैं इसके जो एजेस हैं, एजेस को मैं ब्रश की हेल्प से एक स्मॉल फ्लफ़ी ब्रश लूँगी, उसके हेल्प से मैं इसके एजेस को भी अच्छे से ब्लेंड करूँगी, जिससे कि कहीं भी पैचेस ना दिखे। एंड then फिर मैं फॉरएवर 52 का पाउडर हाइलाइटर लूँगी। पाउडर हाइलाइटर को मैं एक पेंसिल ब्रश यानी कि स्मजिंग ब्रश जो होती है छोटे साइज़ में, उससे मैं इनर कॉर्नर में अप्लाई करने वाली हूँ। आप देख सकते हो इनर कॉर्नर को थोड़ा हाईलाइट करना है मुझे। सो मैं फॉरएवर 52 का ये पाउडर फॉर्म में जो हाइलाइटर आती है इससे मैं अप्लाई करूँगी एंड ये एक बहुत ही अच्छी शाइन देती है। सेम ब्रश को मैंने ब्राउ बोन को भी मैं हाईलाइट करूँगी। सो हाईलाइट करने के बाद जो थोड़े बहुत अनइवन से पैचेस दिखें उसको हम ब्लेंडिंग ब्रश से अच्छे से उसे मर्ज कर देंगे, ब्लेंड करेंगे। एंड then फिर आई लाइनर ब्रश लेकर मैंने यहाँ पे जेल आई लाइनर अप्लाई किया है। जेल आई लाइनर को अच्छे से विंग, मैंने एक छोटा सा विंग भी दिया है अपनी आईज़ में। विंग लाइनर लगाने के बाद आप इस पे आई लैशेज़ अप्लाई करेंगे। आई लैशेज़ अप्लाई करने के बाद मैं आईब्रो की फिलिंग करूँगी। आईब्रो की फिलिंग करने के लिए मैंने वेट एंड वाइल्ड का आईब्रो पाउडर आईब्रो किट लिया है एंड जब आईब्रो फिलिंग हो गई देन आई लैशेस पे मस्कारा अप्लाई करूँगी। मस्कारा लगाने के बाद ये हमारा आई लुक कंप्लीट हो गया। Hope you like this tutorial. Thank you so much.